Hello friends, welcome to exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में एक फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देखेंगे। इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, साथ साथ में आप daily करंट अफेयर का PDF हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर शुरू करेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, किस केंद्रीय मंत्री ने फ्रांस के इकोलॉजिकल ट्रांजिशन मंत्री बारबारा पोम्पेली के साथ मिलकर भारत फ्रांस पर्यावरण वर्ष लॉन्च किया है? प्रकाश जावड़ेकर ने। और इसे कहाँ पर लॉन्च किया गया? नई दिल्ली में। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की नवीनतम एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? इसमें भारत दसवें स्थान पर है। 27 जनवरी 2021 को ऑस्कर विजेता किस हॉलीवुड अभिनेत्री का निधन हो गया? क्लॉरेंस लीचमैन, ये अमेरिका की थी। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में एक national marine turtle action plan और समुद्री मेगा जीव श्रृंखला के दिशा निर्देश जारी किए हैं? प्रकाश जावड़ेकर ने। ये केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं। किस टेक कंपनी ने बेंगलुरु और हैदराबाद के बाद उत्तर प्रदेश के नोएडा में एक इंडिया डेवलपमेंट सेंटर की सुविधा शुरू करने की घोषणा की है? माइक्रोसॉफ्ट ने। किसकी स्मृति में 30 जनवरी 2021 को शहीद दिवस मनाया गया? महात्मा गांधी के स्मृति में। तो भारत में हर साल दो बार शहीद दिवस मनाया जाता है, एक बार 30 जनवरी को और एक बार 23 मार्च को। नवीनतम पुस्तक by many a happy accident recollections of a life, ये पुस्तक हाल ही में काफ़ी चर्चा में रही है। तो इसके लेखक कौन हैं? मोहम्मद हामिद अंसारी हैं। ये भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति हैं। शिक्षा मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग ने किस बैंक के साथ 28 जनवरी 2021 को स्टार्स प्रोजेक्ट के लिए वित्तीय सहायता समझौता किया? विश्व बैंक के साथ मिलकर। तो विश्व बैंक जो है स्टार्स प्रोजेक्ट के लिए 500 मिलियन डॉलर प्रदान कर रहा है सहायता राशि। उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस मनाने के लिए 30 जनवरी 2021 को किस भारतीय स्मारक को रोशन किया गया था? तो दुनिया भर के 50 से अधिक प्रमुख स्थलों को रोशन किया गया था, उसमें भारत का कुतुब मीनार भी था। बेंगलुरु में स्थापित भारत का पहला सबसे बड़ा केंद्रीकृत एसी रेलवे टर्मिनल का नाम बताइए। इसका नाम है एम विश्वेश्वरैया रेलवे टर्मिनल, जो कि कर्नाटक के बेंगलुरु में स्थापित किया गया है। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मिशन भागीरथ ब्रांड के नाम से स्वयं का बोतल बंद पेयजल लॉन्च किया है? तेलंगाना की सरकार ने। तो तेलंगाना में हर घर में सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराने के लिए पहले से ही मिशन भागीरथ चलाया जाता है। इसी नाम से एक पानी का बोतल लॉन्च किया है यहाँ की सरकार ने। अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा चौरी चौरा घटना के शताब्दी समारोह का उद्घाटन किस दिन किया जाएगा? चौरी चौरा घटना का 100 वर्ष पूरा हो रहा है 4 फरवरी 1922 को, लेकिन इसका शताब्दी समारोह जो है स्टार्ट किया जा रहा है इसी साल से। 4 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समारोह का उद्घाटन करेंगे। बता दें कि चौरी चौरा एक स्थान है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। तो यहीं पर एक घटना हुई थी। स्वतंत्रता आंदोलन के समय जो है कुछ प्रदर्शनकारियों ने पुलिस स्टेशन में आग लगा दी थी, जिसके कारण कई पुलिसकर्मी और नागरिक मारे गए थे। और इसी घटना के तुरंत बाद महात्मा गांधी ने अपना असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। तो ये उस समय की बहुत बड़ी घटना थी। इसी का शताब्दी समारोह स्टार्ट किया जा रहा है इस साल से 4 फरवरी 2021 से। कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उसे जान लीजिए। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस शताब्दी समारोह का उद्घाटन करेंगे। इसके अलावा चौरी चौरा घटना पर एक डाक टिकट भी जारी किया जाएगा। तो ये शताब्दी समारोह 4 फरवरी 2021 से शुरू होकर अगले एक साल तक चलेगा। तो ये घटना मैंने अभी बताया आप सभी को, 4 फरवरी 1922 को हुई थी। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में स्थित है चौरी चौरा, ठीक है। और इसी घटना के बाद महात्मा गांधी ने अपना असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। और फ्रेंड्स, आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखकर हमने चार बेस्ट ई बुक तैयार किया है। इसमें जीके यानी सामान्य ज्ञान का है, साइंस कंप्यूटर, वार्षिक अंक करंट अफेयर 2019 और वार्षिक अंक करंट अफेयर 2020 का। इन सारे PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से चेक कर सकते हैं और बेस्ट प्राइस में इन सारे PDF को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। 28 जनवरी 2021 को मुंबई में भारतीय नौसेना के फास्ट अटैक क्राफ्ट, ये एक प्रकार का जहाज है I N F A C T eight one, तो इसे पदमुक्त कर दिया गया है। इसे नौसेना में कब शामिल किया गया था? इसे भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था 1999 में। तो लगभग 20 साल से अधिक समय तक यह भारतीय नौसेना में सेवा दिया। अब इसे पदमुक्त कर दिया गया है। तो गोवा शिपयार्ड में इजराइल के सहयोग से इसे बनाया गया था। अच्छा, किसी भी जहाज को या फिर हथियार को पदमुक्त क्यों किया जाता है? देखिए, आधुनिक लड़ाई या फिर तकनीक के हिसाब से इनमें कुछ कमियां रहती हैं और उसमें उच्च तकनीक से लैस चीज़ों का मॉडिफिकेशन नहीं किया जा सकता, इसीलिए इन्हें पूरी तरह से रिटायर कर दिया जाता है, पदमुक्त कर दिया जाता है और इसकी जगह पर जो नए किस्म के जहाज़ हैं उसे कमीशन किया जाता है। तो इसका नाम है I N F A C T eight one. इसे डी कमीशन कर दिया गया है। इसे 1999 में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। अब जानते हैं भारतीय नौसेना के बारे में। इसका गठन हुआ था 1612 ईस्वी में। भारत में हर साल नौसेना दिवस मनाया जाता है 4 दिसंबर को। मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में भारतीय नौसेना के चीफ हैं Karambir Singh, vice chief of naval staff हैं जी अशोक कुमार और deputy chief of naval staff हैं एम एस पवार। आरबीआई ने हाल ही में कोल्हापुर स्थित किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? शिवम सहकारी बैंक लिमिटेड, इसका लाइसेंस रद्द कर दिया है आरबीआई ने। तो पर्याप्त पूंजी की कमी और कमाई की संभावना नहीं होने के कारण आरबीआई ने इसका लाइसेंस रद्द किया है। हाल ही के दिनों में आरबीआई ने महाराष्ट्र स्थित कई सारे बैंकों का लाइसेंस रद्द किया है। इसमें अब शिवम सहकारी बैंक लिमिटेड का भी नाम जुड़ गया है। कुछ दिन पहले ही कोल्हापुर स्थित सुभद्रा लोकल एरिया बैंक का लाइसेंस रद्द किया था।
और कराड जनता सहकारी बैंक का भी लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। ये भी दोनों बैंक जो है महाराष्ट्र के ही हैं, ठीक है। और एक पीएमसी बैंक है, इस पर प्रतिबंध लगाया गया है। 31 मार्च 2021 तक के लिए ये प्रतिबंध बढ़ा दिया गया है। और पिछले साल नवंबर में मंता अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर आरबीआई ने छः माह का प्रतिबंध लगाया था। बता दें कि भारत का पहला automated bank note processing centre RBI स्थापित करेगा राजस्थान के जयपुर में। आरबीआई का गठन हुआ था 1 अप्रैल 1935 को और इसका मुख्यालय मुंबई में है। गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। उप गवर्नर्स चार होते हैं, M Rajeshwar Rao, M D Patra, M K Jain तथा बी पी कानूनगो इसके उप गवर्नर्स हैं। आरबीआई का मोट्टो है cash is king but digital is divine. अगला क्वेश्चन है, टाटा ट्रस्ट द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में मौजूद कुल न्यायाधीशों में महिलाओं का प्रतिशत कितना है? तो भारत में मौजूद कुल जजों में महिलाओं का प्रतिशत है उनतीस प्रतिशत। ऑप्शन सी राइट आंसर है। यह रिपोर्ट किसने जारी किया है? टाटा ट्रस्ट ने। अब इस रिपोर्ट से संबंधित जो मुख्य बातें हैं उसे हम जान लेते हैं। तो टाटा ट्रस्ट ने जो रिपोर्ट जारी किया है, इस रिपोर्ट का नाम है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट। इस रिपोर्ट के अनुसार न्याय वितरण प्रणाली में, यानी लोगों को न्याय देने के मामले में महाराष्ट्र पहले स्थान पर है, तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है और इसमें उत्तर प्रदेश जो है सबसे निचले स्थान पर है। वहीं पुलिस बल की विविध आवश्यकताओं को पूरा करने के मामले में कर्नाटक पहले स्थान पर है और छत्तीसगढ़ दूसरे स्थान पर है। वहीं इस रिपोर्ट के अनुसार अधीनस्थ न्यायालयों में महिलाओं की हिस्सेदारी सबसे अधिक तेलंगाना में दर्ज की गई छियालीस दशमलव दो प्रतिशत, जबकि बारह दशमलव एक प्रतिशत महिला भागीदारी के साथ जो है झारखंड सबसे नीचे है। अगला क्वेश्चन है, मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो मिस्र में भारत के नए राजदूत नियुक्त हुए हैं Ajit Vinayak Gupte. Option D right answer है इसका। इनकी नियुक्ति किसने की है? विदेश मंत्रालय ने। तो जो भी एम्बेसडर या फिर हाई कमिश्नर की नियुक्ति की जाती है विदेश मंत्रालय द्वारा ही नियुक्ति की जाती है। वर्तमान समय में विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर। मिस्र की बात करें तो इसकी कैपिटल है कायरो। यहाँ के राष्ट्रपति हैं अब्दुल फतेह अल सीसी, प्रधानमंत्री हैं मुस्तफ़ा मदबौली। यहाँ की संसद का नाम है मजलिस अल नवाब और मुद्रा चलती है पाउंड। किस संगठन के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग ने world economic situation and prospects 2021 नामक रिपोर्ट जारी किया है? तो ये रिपोर्ट जारी किया है संयुक्त राष्ट्र ने। संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग ने ये रिपोर्ट जारी किया है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अब इस रिपोर्ट की भी मुख्य बातें जान लेते हैं। जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसे ही ध्यान में रखना है। 2020 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 9.6 प्रतिशत की गिरावट होने का अनुमान लगाया गया है इस रिपोर्ट में। वहीं 2021 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 7.3% की वृद्धि हो सकती है। वहीं भारत की आर्थिक वृद्धि दर 2019 में कितना प्रतिशत थी इस रिपोर्ट के अनुसार? 4.7%। और इसी रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था 2020 में 4.3% संकुचित हुई, यानी माइनस में रही। वहीं 2021 में विश्व अर्थव्यवस्था में 4.7% की हल्की वृद्धि होने का अनुमान लगाया गया है। अब जानते हैं संयुक्त राष्ट्र के बारे में। इसका गठन हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। 24 अक्टूबर को हर साल संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरेस। सदस्य देश हैं एक सौ तिरानवे। आधिकारिक भाषाएं छः हैं, अरबी, चाइनीज, रशियन, फ्रेंच, स्पेनिश और अंग्रेजी। एशियाई क्रिकेट परिषद के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो इस परिषद के नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं जय शाह। ये भारत के हैं और ये वर्तमान समय में बीसीसीआई के सचिव भी हैं। इन्हें एसीसी का नया प्रेसिडेंट बनाया गया है। इसके पहले एसीसी के प्रेसिडेंट थे नजमुल हसन, वो बांग्लादेश के थे। 2018 से 2021 तक एसीसी के प्रेसिडेंट रहे, अब वो रिटायर हो गए हैं। और नजमुल हसन वर्तमान समय में बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के प्रेसिडेंट भी हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। तो जय शाह एसीसी के नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। एसीसी की बात करें यानी एशियन क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना हुई थी 19 सितंबर 1983 को। इसका मुख्यालय कोलंबो में है। कोलंबो श्रीलंका की वाणिज्यिक कैपिटल है। वैसे श्रीलंका की कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। एसीसी के चेयरमैन हैं अमिताभ चौधरी और एसीसी का मोट्टो है क्रिकेट फॉर गुड। एशियाई विकास अनुसंधान संस्थान के संस्थापक सचिव कौन है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? इनका नाम है डॉक्टर शैबाल गुप्ता। इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये एशियाई विकास अनुसंधान संस्थान के संस्थापक सचिव थे। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो बिहार के रहने वाले डॉक्टर शैबाल गुप्ता प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और समाज विज्ञानी थे और वे centre for economic policy and public finance के निदेशक भी थे। बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण शुरू करने का श्रेय जो है इन्हें दिया जाता है और हर बार बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण इन्होंने ही तैयार किया। जब भी बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया उसे तैयार इन्होंने ही किया था, ठीक है। और डॉक्टर शैबाल गुप्ता ने ही बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने के पक्ष में मसौदा तैयार किया था, लेकिन बिहार को अभी विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया गया है। एशियाई विकास अनुसंधान संस्थान की स्थापना इन्होंने कब की थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड किस देश में लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना का निर्माण करेगा? ये परियोजना नेपाल का है और इसका निर्माण करेगी भारतीय कंपनी सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड।
तो नेपाली प्रधानमंत्री खड़ग प्रसाद ओली की अध्यक्षता में हाल ही में नेपाल में एक निवेश बोर्ड की बैठक आयोजित की गई थी। उसमें चीन सहित कई अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों ने हिस्सा लिया था और वो कंपनियां होड़ में थीं कि ये परियोजना उन्हें मिले, लेकिन मिला है भारतीय कंपनी को, सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड को। और ये परियोजना जो है छः सौ उन्यासी मेगावाट का होगा और सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड जो है नेपाल में पहले से ही एक 900 मेगावाट का अरुण थ्री जल विद्युत परियोजना का निर्माण कर रहा है। और ये कंपनी कहाँ पर स्थित है? शिमला में स्थित है, हिमाचल प्रदेश के कैपिटल शिमला में। वर्तमान में इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं नंदलाल शर्मा। नेपाल की बात करें तो नेपाल की सीमा भारत के पांच राज्यों से लगती है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। इसकी राजधानी है काठमांडू। काठमांडू में एक संगठन का मुख्यालय भी है, सार्क का मुख्यालय है काठमांडू में। राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी, प्रधानमंत्री खड़ग प्रसाद शर्मा ओली, संसद राष्ट्रीय पंचायत और मुद्रा चलती है नेपाली रुपया। अगला क्वेश्चन है, एसबीआई कार्ड के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो एसबीआई कार्ड के नए मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बनाए गए हैं Ram Mohan Rao. Option A right answer है। इन्हें अश्विनी कुमार तिवारी की जगह नियुक्त किया गया है और अश्विनी कुमार तिवारी को एसबीआई बैंक का नया एमडी बनाया गया है। एसबीआई की स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। मुख्यालय मुंबई में है। चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा और प्रबंध निदेशक चार होते हैं, सी एस शेट्टी, अश्विनी भाटिया, स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी वर्तमान में एसबीआई के एमडी हैं। एसबीआई का बहुत सारा टैगलाइन है, the banker to every Indian, the nation banks on us, with you all the way, a bank of the common man. ये सारे टैगलाइन हैं एसबीआई के। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, नरेंद्र मोदी कौन से नंबर के भारत के प्रधानमंत्री हैं? तो ऑप्शन में सही उत्तर नहीं दिया गया था, तो पंद्रहवें नंबर के ये प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। दूसरा क्वेश्चन था, राज्यसभा के उपसभापति कौन है? तो राज्यसभा के उपसभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह, जेडीयू से हैं। और राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। वेंकैया नायडू वर्तमान में राज्यसभा के सभापति हैं। अब चलिए आज का पहला क्विज है, ताल्लिन किस देश की राजधानी है? मैंने एक दो दिन पहले ही आप सभी को बताया था। श्रीलंका के राष्ट्रपति वर्तमान में कौन है? तो दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।